प्रसिद्ध गजक व्यापारी लापता हो गए। परिजन अपहरण की आशंका जता रहे हैं। थाना हरिपर्वत पुलिस लापता गजक व्यापारी की तलाश में जुटी है।
ये तस्वीर गजक व्यापारी दौलत राम गर्ग के युवा व्यापारी बेटे ऋषभ गर्ग की है। थाना हरिपर्वत दिल्ली गेट पुष्पांजलि एक्सटेंशन के रहने वाले गजक व्यापारी ऋषभ गोयल 7 जनवरी दोपहर दो बजे से लापता है, जिनका अब तक कोई सुराग नहीं लगा है। ऐसा बताया गया है कि 30 साल के युवा व्यापारी ऋषभ गर्ग अपने पुराने घर खालसा गली गए थे। काम करने वाले सुमित ने फोन कर बुलाया था, उसके बाद से ही लापता हो गए।
जी एक्चुअल में हमारा पुराना घर है खालसा गली, वहाँ पे देवी जी निकली हुई हैं। वहाँ से जो मंदिर के दर्शन करके बाहर आ रहे थे, मनकामेश्वर की तरफ जा रहे थे। उसके बाद इनके संग एक दुकान का लड़का था, तो इनने सुमित नाम का दुकान का लड़का था, तो इनने उससे कही है पुलिस बूथ तो मुन्ना लाल पेठे वाले के पास तू खड़ा हो। उसके बाद जो वहाँ से आए नहीं है, वो बहुत देर तक इंतज़ार करता रहा। देन दोबारा उनको घर में भी देखने गया है, वहाँ से जो कहीं नहीं मिले हैं। इनके पास एक हमारे चाचा के लड़के के पास मैसेज आया है, उसमें लास्ट लोकेशन इनकी कुबेरपुर पाई गई है। सुमित कह रहा है भैया मैं बहुत देर तक इंतज़ार करता रहा, मेरे को जो नहीं मिले हैं। उसने हमें साढ़े छः बजे आके खबर दी है और उसके बाद हमें साढ़े छः बजे करीब पता लगा है। देन हम पुराने वाले अपने घर पे जाके देखा है, सब देखा है। उसके बाद हमने पुलिस को इन्फॉर्म किया है। अभी तक ऐसा कोई फ़ोन नहीं आया, कोई कुछ नहीं आया। इनका नंबर जभी से स्विच ऑफ जा रहा है।
लापता गजक व्यापारी अपने परिवार के साथ थाना हरिपर्वत दिल्ली गेट पुष्पांजलि एक्सटेंशन की तीसरी मंजिल स्थित फ्लैट नंबर 308 में रहते हैं। लापता हो जाने से परिवार में कोहराम मचा हुआ है। परिवार के लोग किसी फिरौती की बात से इनकार कर रहे हैं।
कुछ भी नहीं कह रही हम तो बस यही पुलिस से आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि कुछ भी हो कैसे भी हो बस मेरा बच्चा आ जाए कैसे भी।
अभी कुछ पता नहीं चल पाया।
नहीं अभी तो कुछ भी नहीं मालूम पड़ गया।
कहीं से किसी ने फोन वगैरह किया है कहीं?
नहीं अभी तो कुछ भी नहीं आया है। बस आता था तो घर पर घर से आके ले जाता था उसे और छोड़ जाता था। शॉप पर ही रहता था घर पे तो आता ही नहीं था। बोलता रहे पुलिस वाले कि जल्दी से जल्दी पता लगाएँगे।
पुलिस ऋषभ गर्ग की तलाश में जुट गई है। परिवारीजन, रिश्तेदार, मित्र सभी तलाश रहे हैं। agra के प्रसिद्ध गजक कारोबारी ऋषभ गर्ग 7 फरवरी को लापता हुए थे। अब तक कोई सुराग नहीं लगा है। परिजनों को अपहरण की आशंका सता रही है। फिलहाल ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है जिसमें फिरौती मांगी गई हो। अब देखना होगा कि पुलिस कब तक ऋषभ गर्ग का पता लगाती है। ऋषभ गर्ग के लापता हो जाने से परिवार में कोहराम मचा हुआ है, जहां परिवार के लोग पुलिस से पता लगाने की मांग कर रहे हैं। वहीं भगवान से भी प्रार्थना की जा रही है। देखना होगा कि कब तक ऋषभ गर्ग की वापसी होती है। बहरहाल एक अपहरण के बाद दूसरे मामले ने पुलिस की मुश्किलें जरूर बढ़ा दी हैं। अपने साथी अगले दुबे के साथ राकेश कनौजिया, sea news agra.